दोस्तों किंडर यानि कि ट्रांसजेंडर का नाम आते ही आँखों के सामने एक अलगी चेहरा आ जाता है किंडर एक ऐसी प्रजाती है जो नहीं महिलाओं में आती है और नहीं पुरुशों में ये कैसी प्रजाती है जिनके जिन्दगी में नहीं शादी होती है और नहीं प्रेम सदियों से किनर हमारे बीच रहते आएं लेकिन समाज में उन्हें जो दर्जा मिलना चाहिए अभी भी उन्हें नहीं मिल पाए हलनके विदेशों में किनरों यानि की ट्रांसजिंडर्स को आज समाज का हैस्सा मान कर पूरी आजादी दी गई है वहाँ इंसान उन्हें टेड़ी नजरों से नहीं देखता और किनर वहाँ खुल कर अपनी जिन्दगी जीते हैं अज हम आपको कुछ ऐसे ही किनरों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनकी खुबसूर्ती पर दुनिया भर के लोग मरते हैं तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं अमिलिया माल तेपे के अमिलिया एक मॉडल हैं और मूल रूप से बांगलादेश के रहने वाले हैं अमिलिया का जन बांगलादेश के एक मुसलिम परिवार में हुआ था अमिलिया के पिता काफिस साक थे उनके घर में हर चीज को करने की रोक टोक थे वो अपने मन से किसी चीज को नहीं कर सकते थे जब उनके घरवालों को इस बात का पता चला कि अमेलिया एक ट्रांसजेंडर है तो उन्होंने अमेलिया को घर से निकाल दिया उसके बाद अमेलिया जपैन चले गए वहाँ उन्होंने अपने शरीर में कुछ हॉर्मोनल चेंजिस करवाए और मॉडलिंग की दुनिया में कतम रखा अमेलिया को शुरू से ही मॉडलिंग बहुत पसंद थे अज अमेलिया वोर्ल की फेमस मॉडल्स में से एक है जब वो एक सफल मॉडल बन गए थे तो उन्होंने दुनिया को ये बैद बताई थी कि वो एक ट्रांसजेंडर है इससे पहले ये बैद सिर्फ उनको और उनके घरवालों को ही पता थे दोस्तों अब बात करते हैं जेना तलाकोवा के जेना का जन 15 अक्टोबर 1988 को वैंकूवर कैनेडा में हुआ था जेना को बच्पन से ही मॉडलिंग का बहुत शौक था जेना बड़ी होकर एक मॉडल बनना चाहते थे जिसके लिए उन्होंने काफे मेहनत के और फिर 2012 में Miss Universe Canada पेजिंट में भाग लिया महाँ से मीडिया का ध्यान उनकी खुपसूर्ती पर गया जेना ने ट्रांसजेंटर महिलाओं के लिए कई काम किये हैं दोस्तों आपको बता दें कि जेना को बड़े-बड़े ब्रैंड्स अपने प्रॉड़क्ट प्रमोशन के फोटो शूट के लिए कॉंटाक करते रहते हैं दोस्तों अब बात करते हैं थलीता जैंपिरोली के जो एक ब्रजिलियन मॉडल है थलीता जैंपिरोली अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर मॉडलिंग से जुड़े हुई पोस्ट अकसर शेर करते हैं और इन्ही फोटोज की वज़े से थलीता जैंपिरोली फेमस होई थलीता इतने ज्यादा खुबसुरत हैं कि पहले किसी को यकीन ही नहीं हुआ कि एक ट्रांसजेंडर है जब थलीता मॉडलिंग से फेमस होई थलीता ने कई मुवीज और वेब सीरीज में काम किया हुआ है दोस्तों अब बात करते हैं एक ऐसी ट्रांसजेंडर मॉडल के जिनने दुनिया की सबसे होट मॉडल कहा जाता है दोस्तों हम बात करें कारमन करेरा के कर्मन एक बहुत ही प्रसेद अमेरिकन रियालिटी टीवी हस्ती और कलाकार है वो पहले से ही फाशन के दुनिया में अपनी जगा बना चुकी है आज लोग उन्हें किन्नर की नजरों से नहीं बलकि एक खुबसूरत सुंदरी के तोर पर जानते हैं और उनसे मिलने के कोशिशें करते हैं आपको बता दें कर्मन ने खुदी मीडिया के सामने के स्वेकार किया था कि वो एक ट्रांसजेंडर है वो मानते हैं कि इसे बताने में कोई शर्म वाली बात नहीं है कार्मन को स्टार्डम तब मिला जब वो एक रियालिटी टीवी स्टार और मॉडल के रूप में विनर रूपॉल्स ड्रैग रेस सीजन 3 में दिखाए दे इस सीजन के बाद से लोग कार्मन को काफ़े ज्यादा पसंद करने लगे आपको बताते हैं कि कार्मन ट्रांसजेंडर राइट्स की एक स्ट्रॉंग सपोर्टर है ट्रांसजेंडर राइट्स के लिए नोंने हमेशा समर्थन किया है दोस्तों अब बात करते हैं कि ऐसी ट्रांसजेंडर की जो अपने खुबसूरती के लिए जानी जाते हैं दोस्तों हम बात कर रहे हैं अंड्रेज पेजिक के दोस्तों अंड्रेज पेजिक का जन्म 28 अगस्त 1991 में हुआ था अंड्रेज पेजिक के एक उस्ट्रेलियाई टॉप क्लास मॉडल है और दुनिया की सबसे खुबसूरत महिलाओं में से एक है वो पुरुष और महिला दोनों के कपड़ों में मॉडलिंग करने की अपनी अनूठी शमता के लिए जाने जाते हैं अंड्रेज पेजिक को उनके सबसे खुबसूरत महिला लुक के लिए जाना जाता है और उस समय उन्हें उनकी अनूठी शमता के लिए दुनिया भर में पहचाना गया और साल 2011 में ही उन्होंने जॉन पॉल गॉटलियर शो में महिलाओं के रूप में और मार्क जेकब्स शो में पुरुष के रूप में भाग लिया अब को बताते हैं 2011 में उन्हें विश्व की सौ सबसे सेक्सियस्ट विमन की FHM मागजीन लस्ट के सूची में 98 रैंक हासल वे थे दूस्तों अब बात करते हैं एक ब्रजिलियन मॉडल वैलेंटीना सैंपाईयो के वैलेंटीना का जन 10 दिसंबर 1996 को ब्रजिल में हुआ था वैलेंटीना की मा एक स्कूल में पढ़ाते हैं वैलेंटीना बताती हैं कि जब वो 8 साल के थी तब उन्हें पहली बार मैसूस हुआ था कि वो अपने साथ पढ़ने वाले बच्चों से थोड़ी अलग हैं जब उन्होंने ये बात अपने घरवालों से बताई तो उनके घरवालों ने वैलेंटीना का पूरा समर्थन किया वैलेंटीना ने 2019 में पहली बार एक फैशन शोर में ट्रांसजेंडर के रूप में भाग लिया था यहां से उन्हें एक अच्छी पहचान मिले लोगों ने उनके खुबसूर्ती को काफी पसंद किया वैलेंटीना अब डियॉर, H&M, L'Oreal, Mark Jacobs और मोशीनों जैसे कई बड़े-बड़े ब्रैंड्स के प्रमोशन में देखी जाते हैं वैलेंटीना पहली ऐसी ट्रांसजेंडर मोडल हैं जिनने वोग पेरिस कवर में जगा मिले हैं वैलेंटीना को 2017 में रिलीज हुई फिल्म बर्निस प्रोक्योरा में भी देखा गया था दोस्तों अब बात करते हैं आइसिस केंग के आइसिस केंग एक अमेरिकन अक्ट्रेस और मॉडल हैं आइसिस को इस जेनरेशन के इंफ्लुएंशियल फ्रांसजेंडर विमन के रूप में देखा जाता है आइसिस ने एलवल्ड, जेनरेशन क्यो, इक्वल, गुड ट्रबल, दे बोल्ड अन दे ब्यूटिफुल और शेमलेस जैसे हिट निटफ्लिक्स सीरीज में मुखे भूमिकाय निभाई हैं आइसिस फिलिडिल्फिया के आर्ट्स इंस्टिटूट से ग्राजवेट हैं आइसिस ने आर्ट्स इंस्टिटूट और फिलिडिल्फिया में ही फाशन क्लब के वाइस प्रेसिडेंट के रूप में काम किया था और 2005 में बेस्ट इवनिंग वेर का अवोर्ड जीता था आइसिस अमेरिका के नेक्स टॉप मॉडल पे कंपीट करने वाली पहली ट्रांसजेंडर माइला हैं दोस्तों अब बात करते हैं एक और अमेरिकन मॉडल और आक्ट्रेस हारी नेफ के हरी नेफ का जन्म 21 अक्टोबर 1992 को अमेरिका के पैंसिलवेनिया के फिलरडेलफिया में एक यहूदी परिवार में हुआ था उनके पिता का नाम डेविड नेफ है जिबकि उनकी मा का नाम रॉबिन्स लपनेक है जब वो दो साल के थी तब इनके माता-पिता का तलाग हो गया उसके बाइद वो अपनी मा के साथ न्यूटेन, मैसेच्चियूसेट्स चली गई हरी ने 2011 में कोलंबिया यूनिवसिटी से ड्रामा एंड थेटर आर्ट्स का कोर्स पूरा कर लिया हरी पहली ऐसी ट्रांसजेंडर हैं जो एक लेखी का भी है हरी ने मॉडलिंग के अलावा फिल्मों और टीवी शोज में भी अभिना किया है उन्होंने साइकोलोजिकल थ्रिलर शो यू में बलाइथ की भूमिका निभाई है हरी टंबलर और इंस्टाग्राम पे एक फेमस LGBT सोशल मीडिया इंफ्लूएंसर हैं और उनकी लगातार बढ़ती लोग प्रियता ने उन्हें LGBT के रूप में एक ऐसा सोशल मीडिया इंफ्लूएंसर बना दिया है जिसे लोगों ने सबसे ज्यादा फॉलो किया है दूस्तों अब बात करते हैं लेना ब्लूम के लेना ब्लूम का जन 25 एप्रिल 1990 को शिकाकों में हुआ था ब्लूम का बच्पन बहुत ही कठिनाईयों के साथ बीता जन के बाद लेना के पिता ने उनकी मा को छोड़ दिया था जिसकी वज़ा से वो अपनी मा के साथ रहते थे बच्पन में उन्हें डान्स में काफे इंट्रस था इसलिए उन्होंने बैले, लिरिकल हिप हॉप, मौडन जैज, टैप और वोग जैसे डान्स में स्टाइल सीखे और एक वोसे टाइल डानसर बन गए इन दिनों ब्लूम दिन भर एक रेस्टरांट में काम करते थी और रात में डान्स की प्राक्टिस करते थी जब वो 14 साल की थी तो उन्होंने अमेरिका बैलेट थीटर के मंच पे अपना डान्स प्रस्तोत किया उनके परफॉर्मेंस की वज़ा से उन्हें शिकागो आर्ट अकाडमी से स्कॉलर्शिप मिले लेकिन जब लोगों को पता चला कि वो एक ट्रांस जेंडर हैं तो उन्हें प्रोग्राम में भाग नहीं लेने दिया गया और उन्हें अकाडमी से बाहर कर दिया गया इसके बाद वो निव यॉक चली गए और वहाँ पर जाकर भी उन्होंने एक रेस्टरांट में काम करना शुरू कर दिया निव यॉक में ब्लूम जिस रेस्टरांट में काम करते थी वहीं पर रात में एक डांसर के रूप में नाचने लगे जहाँ पर उनके खुबसूरती और नाचने के कौशल को लोगों ने पहचाना जिसके बाद उनके एक साथी ने उन्हें मॉडलिंग में करियर बनाने की सला दे जिसके बाद वो 2017 में वोग इंडिया में प्रदर्शन करने वाली पहली महिला ट्रांसजेंडर बने दूस्तों अब बात करते हैं जीना रोके रोके जीना का जन फिलिपीन्स में हुबा था जीना जब 15 साल के थे तब से उन्होंने ब्यूटी पेजिंस में कंपीट करना शुरू कर दिया था जीना एक सूपर मॉडल के अलावा एक आडवकेट और टेड स्पीकर भी हैं जीना ने ट्रांसजेंडर अधिकारों को बढ़ाने के उदेश से वकालत की थे और ट्रांसजेंडर के लिए एक जागरोकता भियान भी चलाया था साल 2014 में CNDY मागजीन के 5th anniversary पर CNDA के कवर पर जानेट मॉक कर्मन करेरा, लवरीन कॉक्स, जिजेल अलेश्या, लेना रेमोस, डीना मरे, जीना रोकेरो और नीना पून जैसे और कई ट्रांसजेंडर के इंटर्व्यूस को पबलश किया गया था जिसमें ट्रांसजेंडर को समान अधिकार देने की बात कही गये थे उसमें कहा गया था कि अब ट्रांसजेंडर भी समाज के और लोगों की तरह आगे बढ़ रहे हैं तो दोस्तों ये हैं दुनिया के कुछ सबसे प्रभावशाली ट्रांसजेंडर्स जो प्रभावशाली होने के साथ साथ काफी अस्टाउनिशिंग भी हैं अपको इन में से सबसे ज्यादा इंप्रेसिव ट्रांसजेंडर कौन सी लगे नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और ऐसी ही और वीडियो के लिए इस चैनल को सबस्क्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी जरूर अन कर लें धन्यवाद